Dadisa के पैरों में गिरा अरमान, Dadisa Ke Jhalke Aansu. स्टार प्लस का शो yeh rishta kya kehlata hai कि आने वाले एपिसोड में हम सभी देखेंगे कि घर वाले दादी सा को रोकने की कोशिश करते हैं। इस कोशिश में सबसे पहले फूफा सा सामने आते हैं और दादी सा का गुस्सा फूट पड़ता है फूफा सा पर, क्योंकि संजय के बहुत सारे झूठ हैं जो दादी सा के सामने आ चुके हैं। संजय अब दादी सा के सामने कुछ कहने के काबिल नहीं है। इसके बाद दादी सा घर से बाहर निकलती है। निकलते हुए वो विद्या को घर की चाबियां दे देती है और विद्या से कहती है कि भले ही तुम लोगों की नज़रों में अब मेरी कोई इज्जत नहीं है, लेकिन हमारे लिए तुम आज भी मेरी प्यारी बहू हो और मेरी बेटी हो। पर घर की चाबियों को देखकर विद्या बहुत इमोशनल हो जाती है और दादी सा यहाँ पर कहती हैं कि घर का ख्याल रखना। इसके बाद अरमान दादी सा के पैरों में आकर गिर जाता है। दादी सा अरमान से कुछ नहीं कहती है, यहाँ तक कि वो अरमान को उठाती भी नहीं है। दादी सा अरमान को छोड़कर आगे बढ़ जाती है। इसके बाद अरमान जोर से अभीरा से कहता है कि मैंने कहा था ना कि ये नहीं रुकेंगी, ये मेरी कोई बात नहीं सुनेगी, क्योंकि लोग अपनों की सुनते हैं क्योंकि वो उनसे प्यार करते हैं। वेल, ये सारी बातें सुनकर दादी सा की आंखों में आंसू होते हैं, लेकिन दादी सा अपना फैसला नहीं बदलना चाहती है। आपको क्या कुछ कहना है इस पूरी UPDATE को लेकर? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताइए।